मरकुस प्रचित सुसमचार ग्यारमा अध्याए जब वे एरुशलेम के निकर जैतून पहाड़ पर बैत्फगे और बैत्निहा के पास आए तो उसने अपने चेलों में से दो को यह क्या कर भेजा कि अपने सामने के गाउं में जाओ और उसमें पहुँचते ही एक गधी का बच्चा जिस पर कभी कोई नहीं चड़ा बंधा हुआ तुम्हें मिलेगा उसे खोल लाओ यदि तुमसे कोई पूछे यह क्यों करते हो तो कहना कि प्रभु को इसका प्रयोजन है और वे शीग्र उसे यहां भेज देगा उन्होंने जाकर उस बच्चे को बाहर द्वार के पास चौक में बंधा हुआ पाया और खोलने लगे और उनमें से जो वहां खड़े थे कोई कोई कहने लगे कि यह क्या करते हो गधी के बच्चे को क्यों खोलते हो उन्होंने जैसा इश्यू ने कहा था वैसा ही उनसे कह दिया तब उन्होंने उन्हें जाने दिया और उन्होंने बच्चे को इश्यू के पास लाकर उस पर अपने कपड़े डाले और वह उस पर बैठ गया और बहुतों ने अपने कपड़े मारग में बिच्छाए और औरों खेतों में से डालियां काट काट कर फैला दी और जो उसके आगे आगे जाते और पीछे पीछे चले आते थे पुकार पुकार कर कहते जाते थे कि होशाना धन्य है वह जो प्रभू के नाम से आता है हमारे पिता दाउत का राज जो आ रहा है धन्य है आकाश में होशाना और व और सब वस्तों को देखकर बारहों के साथ बैतनिहा गया क्योंकि सांज हो गई थी। दूसरे दिन जब बैतनिहा से निकले तो उसको भूक लगी और वह दूर से अंजीर का एक हरा पेर देखकर निकट गया कि क्या जाने उसमें कुछ पाए पर पत्तों को छोड़ कुछ न प पिर वे यरुशले में आए और वे मंदिर में गया और वहां जो लेन देन कर रहे थे उन्हें बाहर निकानने लगा और सर्राफों के पीड़े और कबूतर के बेचने वालों की चौकियां उलट दी और मंदिर में से होकर किसी को बरतन लेकर आने जाने न दिया और उपदे पर तुम ने इसे डाकों की खो बना दी है यह सुनकर महायाजक और शास्त्री उसके नाश करने का अवसर ढूनने लगे क्योंकि उससे डरते थे इसलिए कि सब लोग उसके उपदेश से चकित होते थे और प्रती दिन सांज होते ही वे नगर से बाहर जाया करता था फिर भोर को जब वे उधर से जाते थे तो उन्होंने उस अंजीर के पेड़ को जड़ तक सूखा हुआ देखा पत्रस को यह बात स्पनण आई और उसने उससे कहा हे रब्बी देख यह अंजीर का पेड़ जिसे तुने श्राप दिया था सूख गया है ईश्यों ने उसको उत्तर दिया कि परमेश्वर पर विश्वास रखो मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड से कहे कि तू उखड़ जा और समुद्र में जा पड़ और अपने मन में संधेह ना करे बरन प्रतीती करे कि जो कहता हूँ वे हो जाएगा तो उसके ल कभी तुम खड़े हुए प्रार्थना करते हो तो यदि तुम्हारे मन में किसी की ओर से कुछ विरोध हो तो क्षमा करो इसलिए कि तुम्हारा स्वर्गी पिता भी तुम्हारे अपराद क्षमा करे और यदि तुम्हारा पिता भी जो स्वर्ग में है तुम्हारा अपराद शमा ना करेगा। वे फिर यरिशुले में आए और जब मैं मंदिन में तहल रहा था तो महायाजक और शास्त्री और पुरुनिये उसके पास आकर पूछने लगे कि तू ये काम किस अधिकार से करता है। और ये अधिकार तुझे किस ने दिया है कि तू ये काम करे। ये शु यहना का बप्तिस्मा क्या स्वर्ग की ओर से था वा मनुश्यों की ओर से था। मुझे उत्तर दो। तब वे आपस में विवात करने लगे कि यदि हम कहें स्वर्ग की ओर से तो वे कहेगा फिर तुमने उसकी प्रतीती क्यों नहीं की। और यदि हम कहें मनुश्यों की ओर स तो लोगों का डर है क्योंकि सब जानते हैं कि योहनना सचमुच भविशु दखता है। सो उन्होंने ईश्यू को उत्तर दिया कि हम नहीं जानते। ईश्यू ने उन से कहा मैं भी तुमको नहीं बताता कि ये काम किस अधिकार से करता हूं।